मिलावटी घी के सेवन से बचने के लिए हम लोग घर पर ही शुद्ध घी निकालना पसंद करते हैं। मलाई से घी निकालना कई लोगों को मुश्किल लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आज की रेसिपी में हम कुछ ही मिनटों में प्रेशर कुकर में घी बनाएँगे, जिसमें घंटों किचन में खड़े रहने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसा कि हम सभी जानते हैं, घी का सेवन सेहत के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। पराठा, सब्जी, तड़का समेत कई चीज़ों में घी का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन बाज़ार में मिलने वाले घी में काफ़ी मिलावट रहती है, जो सेहत को नुकसान पहुंचा सकती है। ऐसे में घर पर ही घी निकालना सही होता है, लेकिन इसमें काफ़ी समय लगता है। ऐसे में आज मैं आपको एक ऐसा आसान तरीका बताऊँगी जिसकी मदद से आप मिनटों में ही घी निकाल सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि घी कितना क्लियर बना है। कुछ आसान टिप्स के साथ हम कुछ ही मिनटों में दानेदार बाजार के जैसा घी तैयार कर लेंगे और तो और घंटों किचन में खड़े रहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कभी-कभी क्या होता है ना कि मलाई से पारंपरिक तरीके से घी निकालने के चक्कर में मलाई फ्रिज में काफ़ी इकट्ठी हो जाती है और समय नहीं होने के चक्कर में हम टाइम पर घी भी नहीं निकाल पाते हैं। तो ऐसे समय आप इस ट्रिक से आसानी से घी निकाल सकते हैं। मलाई से घी बनाने के लिए सबसे पहले आपने फ्रिज में जितना भी मलाई इकट्ठा किया है उसे कुछ देर रूम टेम्परेचर पर रख दें। मलाई को फ्रिज में से निकालने के बाद आधे घंटे के लिए इसे रूम टेम्परेचर पर रख दें। फ्रिज में से मलाई को निकालने के बाद इसे नॉर्मल होने दें। इसके बाद ही घी बनाने की प्रोसेस शुरू करें। मलाई को प्रेशर कुकर में डाल दें और अब इसमें एक कप पानी मिलाकर इसे अच्छी तरह से मिक्स करके प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर गैस पर चढ़ा दें। गैस पर कुकर को हाई फ्लेम पर दो सीटी आने तक रखना है। दो सीटी लेने के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ कर दे। जब सीटी का प्रेशर निकल जाए तब कुकर खोलें। अब आप देख सकते हैं कि ये मलाई पूरी तरह से पानी में मिक्स हो गई है। इसके बाद गैस को फिर से ऑन कर दीजिए। इस बार गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। मीडियम गैस की फ्लेम पर प्रेशर कुकर में ढक्कन हटाकर इसे पकने देंगे। ध्यान रहे, सबसे पहले हमें हाई फ्लेम पर दो सीटी आने तक मलाई को पकाना है। इसके बाद मीडियम फ्लेम पर कुकर का ढक्कन हटाकर इसे कुछ देर और पकाना है। बीच-बीच में हमें मलाई को चलाते रहना है जिससे कि ये नीचे से जले ना। चार से पाँच मिनट तक मलाई को चलाते हुए पकाने के बाद मलाई कुछ इस तरह से फटने जैसा दिखाई देने लगती है, यानी कि इसे थोड़ा सा चम्मच से देखेंगे तो आप रबड़ी टाइप का ये दिखाई देगा। तो उसी समय पर आप इसमें चुटकी भर मीठा सोडा डालें और इसे अच्छी तरह से चम्मच से हिलाकर मलाई में मिला लें। सोडा हमें यहाँ एक चुटकी ही इस्तेमाल करना है। यहाँ मैंने खाने वाला सोडा इस्तेमाल किया है। सोडा डालने से घी एकदम क्लियर बनेगा, इसके साथ ही ये जल्दी मलाई से अलग होगा। बस अब छः से आठ मिनट तक इसे पकने देना है। जब आपको दिखे कि घी का रंग सुनहरा हो गया है तो गैस को बंद कर दे। कुकर में आप देखेंगे कि दानेदार घी बनकर तैयार हो चुका है और इसकी महक भी पूरे किचन में फैल गई है।
घी बनाते समय हमें ध्यान ये रखना है कि मलाई को लंबे समय के लिए फ्रिज में स्टोर ना करें, क्योंकि फ्रिज में मलाई को अगर लंबे समय तक हम स्टोर करते हैं तो मलाई के ऊपर सख्त परत जम जाती है और कई बार तो इसमें से अजीब सी महक भी आने लगती है। इससे घी की खुशबू खराब होने के साथ साथ स्वाद भी बिगड़ सकता है। इसलिए कोशिश ये करें कि मलाई को एक हफ्ते से ज़्यादा फ्रिज में स्टोर ना होने दें। बस अब घी के थोड़ा सा ठंडा होते ही इसे छान कर स्टोर कर लेंगे। बाजार के मिलावटी घी के सेवन से बचने के लिए हम घी को घर पर ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो अब मलाई को ज़्यादा दिनों के लिए स्टोर ना करते हुए आसान तरीके से दानेदार खुशबू वाला घी घर पर ही बनाएं। ये बिना झंझट के घर पर बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है और हम बाजार के मिलावट वाला घी खाने से भी बच जाते हैं। तो आप एक बार इस तरीके से घी बनाकर ज़रूर देखिए।